आज्ञादी के बाद पहली बार हमारी अपनी नई संसद में ये सपत समारो हो रहा है अब तक ये प्रक्रिया पूराने सदन में हुआ करती थी कि आज के इस महत्पपुन दिवस्पर मैं सभी नवनिर्वाचीत संसदों का रुदय से स्वागत करता हूं सबका अभिनंदन करता हूं और सबको अनेक अनेक शुप कामनाय देता हूं संसद का ये गठन भारत के सामान ने मानुवी के संकल्पों की पूर्ति का है नए उमंग नए उत्सा के साथ नई गती नई उचाई प्राप्त करने के लिए ये अत्यंत महत्पपुन आउसर है स्रेश्ट भारत निर्मान का विक्सित भारत 2047 तक का लक्ष ये सारे सपने ले करके ये सारे संकल्प ले करके आज अठारवी लोकसभा का प्रारंभ हो रहा है विश्वकां सबसे बड़ा चुनाव बहुती शांदार तरीके से बहुती गवरोमे तरीके से संपन्ध होना ये हर भारती के लिए गर्व की बात है एक सो चालीस करोड देश वाजशों के लिए गर्व की बात है करीब 65 करोड से जादा मत दाताओं ने मतदान में हिस्सा लिया ये चुनाव इसलिए भी बहुत महत्वपुन बन गया है कि आजहादी के बाद दूसरी बार किसी सरकार को लगातार तीसरी बार सेवा करने के लिए देश की जनता ने अवसर दिया है और यह अवसर कि साट साल के बाद आया है कि यह अपने आप में कि बहुत बड़ी गवरोपुर्ण घटना है कि साथियों कि जब देश की जनता ने तीसरे कारकाल के लिए भी एक सरकार को पसंद किया है मतलब कि उसकी नियत पर महर लगाई है कि उसकी नीतियों पर महर लगाई है कि जनता जनारदन के प्रति उसके सबर्पन भाव को महर लगाई है और मैं इसके लिए देश वास्यों का रजय से आभार व्यक्त करता हूं कि गत्त दस वर्ष में जिस परंपरा को हमने प्रस्थावित करने का निरंतर प्रयास किया है क्योंकि हम मानते हैं कि सरकार चलाने के लिए बहुमत होता है लेकिन देश चलाने के लिए सहमती बहुत जरूरी होती है और इसलिए हमारा निरंतर प्रयास रहेगा कि हर किसी की सहमती के साथ हर किसी को साथ लेकर के मा भारती की सेवा करें 140 करोर देश वास्यों की आशा आकांशाओं को परिपूर्ण करें हम सबको साथ लेकर के चलना चाहते हैं सबको साथ लेकर के संविधान की मर्यादाओं का पालन करते हुए मिर्णयों को गती देना चाहते हैं अठारवी लोकसभा में हमारे लिए खुशी के बात है कि युवास सांसदों की संख्या अच्छी है और हम जब अठारा की बात करते हैं तो भारत की परंपराओं को जो जानते हैं भारत की सांस्कूरतिक विरासत से जो परिचीद है उनको पता है कि हमारे यहां अठारा अंक का बहुत सात्विक मुल्य है गीता के भी अठारा अध्याय है कर्म करतव्य और करुना का संदेश हमें वहां से मिलता है हमारे यहां पुराणों और उपपुराणों की संख्या भी अठारा है अठारा का मुलांक नव है और नव पुर्णता की गारंटी देता है नव पुर्णता का प्रतीक अंक है अठारा वर्ष की आयू में हमारे यहां मतादिकार मिलता है अठारवी लोगसभा भारत के अमरितकाल की इस लोगसभा का गठन वो भी एक सुपसंकेत है साथियों आज हम 24 जून को मिल रहे हैं कल 25 जून है जो लोग इस देश के संविधान की गरीमा से समर्पीत हैं जो लोग भारत की लोकतांत्री परमपराओं पर निश्टा रखते हैं उनके लिए 25 जून न भुलने वाला दिवस है कल 25 जून को भारत के लोकतंत्र पर जो काला धब्बा लगा था उसके 50 वर्ष हो रहे हैं भारत की नई पीड़ी इस बात को कभी नहीं भुलेगी कि भारत के सम्विधान को पूरी तरह नकार दिया गया था सम्विधान के लीरे लीरा उड़ा दिये गये थे देश को जेल खाना बना दिया गया था लोग तंत्र को पूरी तरह दबोच दिया गया था इमर्जन्सी के ये 50 साल इस संकल्प के हैं कि हम गवरों के साथ हमारे समिधान की रक्षा करते हुए भारत के लोकतंत्र लोकतंत्रिक परंपराओं की रक्षा करते हुए देश्वासी संकल्प लेंगे कि भारत में फिर कभी कोई ऐसी हिम्मत नहीं करेगा जो 50 साल पहले की गई थी और लोकतंत्र पर काला धब्बा लगा दिया गया था हम संकल्प करेंगे जिवन त लोकतंत्र का हम संकल्प करेंगे भारत के समिधान की निर्विश दिशा के अनुसार जन सामान्यकी के सपनों को पूरा करना साथियों देश की जन्ता ने हमें तीसरी बार मोका दिया है यह बहुती महान विजय है बहुती भव्य विजय है और तब हमारा दाईत्व भी तीन गुना बढ़ जाता है और इसलिए मैं आज देश वाचों के विश्वाद दिलाता हूं कि आपने हमें जो तीसरी बार मोका दिया है कि दो बार सरकार चलाने का अनुभव उमारे साथ जुड़ा है मैं देश वाचों का अज विश्वाद दिलाता हूं कि हमारे तीसरे कारकाल में हम पहले से तीन गुना जादा मेहनत करेंगे हम परणामों को भी तीन गुना लाकर के रहेंगे और इस संकल्प के साथ हम इस नए कारेभाल को देख करके आगे चल दा है मानिया सभी सांसदों से देश को बहुत सी अपेक्षाएं है मैं सभी सांसदों से आगर करूँगा कि जनहीत के लिए लोग सेवा के लिए हम इस अवसर का उप्योग करें और हर संभव हम जनहीत में कदम उठाएं देश की जनता विपक्ष से अच्छे कदमों की अपेक्षा रखती है अब तक जो निराशा मिली है शायद इस 18 लोग सभा में विपक्ष देश के सामान्य नागरीकों की विपक्ष्टे नाते उनकी भुमिका की अपेक्षा करता है लोग तंत्र की गरिमा को बनाए रखने की अपेक्षा करता है मैं आशा करता हूँ कि विपक्ष उसमें खरा उतरेगा साथियों सवधन में सामान ने मानवी की अपेक्षा रहती है डिबेट की, डिजिलेंस की लोगों कोई अपेक्षा नहीं है कि नखरे होते रहे, ड्रामा होते रहे डिस्ट्रमंट होता रहे लोग सब्स्ट्रंस चाहते है स्लोगन नहीं चाहते है देश को एक अच्छे विपक्ष की आवश्यक्ता है जिम्मेबार विपक्ष्ठी आवश्यक्ता है और मुझे पक्का विश्वाद है कि इस अठारवी लोग सभा में हमारे जो सामसद जीत करके आये हैं वो सामान ने मानवी की इन अपेक्षाओं को पूर्ण करने का प्रयास करेंगे साथियों विश्षिद भारत के हमारे संकल्प को पूरा करने के लिए हम सब का दाईत्व है हम मिल करके उस दाईत्व को निभाएंगे जनता का विश्वास हम और मजबूत करेंगे पचीश करोन नागरिकों का गरीबी से भार निकलना एक नया विश्वास पैदा करता है कि हम भारत को गरीबी से मुक्त करने में बहुत जल्द सभलता प्राप्त कर सकते हैं और ये मानवजात की बहुत बड़ी सेवा होगी है हमारे देश के लोग एक सो चलीस करोन नागरिकों परिश्व करने में कोई कमी नहीं रखते हैं हम उनको जादा से जादा आउसर जुटाएं इसी एक कलपना और हमारा ये सदन वो एक संकल्प का सदन बने हैं हमारी अठारवी लोग सभाव संकल्पों से भरी हुई हो ताकि सामान ने मानवी के सप्न साकार हो साथियों मैं फिर एक बार विशेश करके नए सांसदों को बहुत-बहुत बधाई देता हूं सभी सांसदों का अभिनंदन करता हूं और अनेक अनेक अपेक्षाओं के साथ आईए हम सब मिल करके देश की जनता ने जो नए अदाईत्व दिया है उसको बखुभी निभाएं समर्प्रण भाव से निभाएं बहुत-बहुत धन्यवाद साथियों बहुत नहीं जोना भाव